Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए mutual funds. Mutual funds की जब बात आती है तो इंडियन शेयर मार्केट में लिस्टेड दो प्लेयर्स हैं, एक H D F C A M C, एक Nippon Life India A M C. ये दो मेजर कंपनी है जिसमें एच डी एफ सी का ग्रुप तो आपको पता ही है भाई, बड़ा ज़बरदस्त, लेकिन निप्पॉन लाइफ इंडिया ये पहले रिलायंस यानी कि अनिल अंबानी जी का इसमें हाथ था। अब भाई अनिल अंबानी जी ने हाथ यहाँ पे खींच लिया है, तो अब जाके इसमें थोड़ा पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। लेकिन अभी क्या हालात चल रहे हैं इन दोनों shares में, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो तो आप सोचेंगे यार कुछ shares अगर म्यूचुअल फंड ए एम सी के ले लिए जाए तो कैसा रहेगा। जरूर देखते हैं इनके बारे में, दोनों shares के बारे में कितनी पॉजिटिविटी अभी चल रही है, क्या टेक्निकल है, क्या फंडामेंटल है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में technical analysis अगर आपको सीखना है बिल्कुल स्क्रैच से तो ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आप सीधे लेके चलते हैं आपको निप्पॉन लाइफ और H D F C A M C. H D F C A M C जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, ये भाई ये कंपनीज देखें ज़बरदस्त कंपनी है, कोई कमी है नहीं, जीरो डेट, पैसा ही पैसा है, प्रॉफिट ग्रोथ चौबीस से पच्चीस परसेंट, सेल्स ग्रोथ ऑलरेडी ग्यारह से बारह परसेंट का है। और अगर पिछली कुछ वीडियोस आपने देखी होंगी तो मैंने पूरे यहाँ पे टॉप हंड्रेड में से टॉप पचास स्टॉक्स के वीडियोस आपको ऑलरेडी बता दिए कि क्या पोजीशन उन सब में चल रही है, और H D F C A M C भी उनमें एक है। लेकिन यहाँ पे हम दोनों का कंपैरिजन कर रहे हैं, H D F C A M C और निप्पॉन लाइफ का। जरा देखिए यहाँ पे अगर आप डिटेल्स देखोगे तो आप कहोगे, इवन मुझे लगता है कि अगर आप किसी भी स्टॉक को इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, तो आपको उसके रिजल्ट्स एंड ऑल उस पर भी फोकस जरूर करना चाहिए कि कैसा परफॉर्मेंस इसने अब तक दिया है। और दूसरी चीज़, अब तक तो जो दिया है दिया है, क्या फ्यूचर में भी सस्टेन कर सकता है वो परफॉर्मेंस, क्योंकि अब अब आंकड़े बदल जाएंगे, अब सिचुएशन बदल जाएगी, अब सर्कमस्टेंसेस बदल जाएंगे, क्योंकि सिचुएशन काफ़ी डिफरेंट होने वाली है। जो बिजनेसेस आप इससे पहले देख रहे थे कि बहुत ही अच्छी तरह चल रहे थे, उनको भी चलाने में काफ़ी मुसीबतें झेलनी पड़ सकती है अगले एक से दो साल के लिए। अब आप कहोगे ऐसे कैसे? देखिए आप आप यहाँ पे जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ हुआ करती थी, उस भीड़ को दूर दूर रखा जाएगा, ज़रा सोचिए, मतलब लिमिट किया जाएगा हर जगह पे, तो वो बिजनेसेस के लिए एक काइंड ऑफ लॉस ही है। आप जो जहाँ पे इतने ज़्यादा कस्टमर्स थे उसको वहाँ पे लिमिटेड नंबर ऑफ कस्टमर्स मिलेंगे, तो वो सारी चीज़ें इस तरीके से सिचुएशन जो है हर किसी को झेलनी पड़ेगी हर किसी बिजनेस में। तो इसलिए आपको जिस भी बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हो अगले एक दो साल का हॉरिजन इस पर्सपेक्टिव से ज़रूर सोचना। अब ए एम सी की बात आती है तो देखिए नेट प्रॉफिट जिस तरीके से इसने बढ़ा के दिखाया है वो बहुत ही ज़बरदस्त। फिलहाल इस साल में अगर आप देखोगे कि हाँ एकदम मार्केट नीचे आई है तो लॉसेस भी इनको आने वाले टाइम पे हो सकते हैं, लॉसेस यानी कि प्रॉफिट में कमी आपको देखने को मिल सकती है। बट ओवरऑल अब देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, जब ये मार्केट में आया था H D F C A M C तो ग्यारह सौ रुपये पे मिला था सबको, लेकिन आज की डेट में जो हालात इसके हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त। अब ये देखिए, अब आप ये मंथली चार्ट है, जब आया था ग्यारह सौ में I P O में मिला था, मिलते ही सीधे ये गया आपका ऑलमोस्ट दो हज़ार के लेवल पे, उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी के लेवल पे। फिर करेक्ट होता हुआ अगले कुछ टाइम बाद जब ये टोटल एक्सपेंस रेशियो की कुछ बात चली थी तो अभी नीचे गिर के ऑलमोस्ट बारह सौ के साढ़े बारह सौ के लेवल पे आया था। फिर कुछ टाइम एक टाइट कंसोलिडेशन चली, उसके बाद क्या तेज़ी देखने को मिली थी। फिर देखिए, फिर उसके बाद गिरावट, दो हॉल्ट कैंडल, फिर नीचे गिरावट। मेंबर्स तो समझ ही गए होंगे भाई, बड़ी कैंडल फिर हॉल्ट कैंडल, शॉर्ट उन्होंने खूब कर लिया होगा यहाँ पे तीन हज़ार के लेवल पर। देखिए जो आप लोग इंट्राडे में देखते हो वही सेम चीज़ यहाँ पे मंथली वीकली और भी बढ़िया हो जाती है। अगर मैं H D F C A M C का वीकली चार्ट आपको दिखाऊं तो देखिए किस तरीके से, मैं आपको जब भी बार बार आपको ये कहता हूँ ना कि ट्रेंड रिवर्सल ट्रेंड रिवर्सल, आप सिंपल सा एग्जांपल ले लीजिए, ये वीकली ट्रेंड है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जनरली इसको फॉलो करते हैं। यहाँ पे मार्केट गिरनी स्टार्ट हो गई, अगर कोई एक मतलब कि technical analysis को फॉलो करता होगा तो वो यहाँ पे समझ जाएगा, इस लेवल पर वो एग्जिट मार लेगा यहाँ पे कि नहीं भाई ये तो वीकनेस मुझे दिख रही है, ये तो मेरा भाई तगड़ा बिल्कुल पॉइंट बियरिश जोन यहाँ से दिखने लग गया, यहाँ से निकल जाएगा। और जो नहीं निकला वो यहाँ से निकलने की कोशिश करेगा। और फिर जो अब आपको कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर कहाँ पे इन्वेस्ट करेगा, वो वीकली को जो फॉलो करते हैं। आप देखिए ये बॉटम पॉइंट हाई बनाया, ये वीकली चार्ट है, फिर से लो बनाया, अब जाके ये करेक्टिव रिजॉल्व होता हुआ अगर हायर हाई बनने लग जाएगा तो आपका एग्रेसिव हो जाएगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर। अब आप सोचिए कितना प्रॉफिट मिस किया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर ने और कितने रिस्क उसने सेव किया। देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर ने कहीं ना कहीं इस लेवल के बाद इन रेंजेस में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया। अब उसे दिख गया कि हाँ भाई अब ये ब्रेकआउट आने वाला अपसाइड मोमेंटम है, यानी कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हुआ पंद्रह सौ से स्टार्ट, और अब अगर वो बॉटम पे जाता रहता है, शेयर नीचे गिरता रहता है, उसने ये पार्ट पार्ट मिस कर दिया। और अगर मैं कहूँगा कि मिनिमम अगर उसने इस लेवल पे भी खरीदा होता तो ये कितना था, तेरह सौ का लेवल, मान लीजिए तेरह सौ का ये लेवल था, और पंद्रह सौ पे उसने स्टार्ट किया खरीदना, दो सौ रुपये का प्रॉफिट उसका मिस हुआ, लेकिन उसका बहुत बड़ा रिस्क जो है वो अवॉइड उसने किया। जरा सोचिए ये दो सौ रुपये उसने अपने रिस्क के चक्कर में छोड़े कि नहीं मैं रिस्क ज़्यादा नहीं लेना चाहता। इसीलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को सेलिंग में ही नहीं बल्कि बाइंग में भी पेशेंस रखना होता है। और ये मेजरली इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जो बाइंग करता है वो वीकली चार्ट काफ़ी रिलायबल होते हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप यहाँ से ज़रा ध्यान से देखें वीकली चार्ट और मेंबर्स आप तो खास कर देखें, ये आप देख पा रहे हो, this what is this, this is your lions attack, कितना बिग कैंडल। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अच्छे खासे मुनाफा कमाए हुए आप यहाँ पे लायंस अटैक में। ये अगेन देखिए लायंस अटैक, ऐसे लायंस अटैक, ये देखिए लायंस अटैक आपको मिलते रहेंगे, ये वीकली पे लायंस अटैक और बढ़िया हो जाते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए H D F C A M C में गिरावट का टाइम, गिरा शेयर नीचे आया। अब ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब आप कहोगे कैसे, इसने लो बनाया, लो के बाद लोअर हाई बनाया, अब ये लो जब टूटा, ये इंपॉर्टेंट तीन हज़ार का पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और इससे पहले भी हम कह रहे थे कि स्टॉक जैसे दो हज़ार के लेवल तक आएगा, हम कैसे किस बेसिस पे हम कह रहे थे, क्योंकि इस प्रायर रेजिस्टेंस के बेसिस पे हम यहाँ पे कह रहे थे कि नीचे आएगा। लेकिन अगर ये लेवल टूटता है अब लोग कह रहे हैं यार ये तो हमने पंद्रह सौ के चक्कर में छोड़ दिया। भाई अगर ये लेवल टूटता है तो अगला लेवल ये पंद्रह सौ का ही है, अगर ये लेवल टूटता है तो। लेकिन फिलहाल पिछले तीन वीक से तेजी इसमें देख पा रहे हो, लेकिन वीकली पे अभी तेजी तेजी है। अभी इस तरीके से एक एक फॉल बैक, एक मैं कहूँगा पुल बैक नहीं है। और मुझे लगता है कि एक पुल बैक जरूरी है एक बड़े एक बड़े एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के लिए। और इसी चीज़ को मैं आपको देखिए हर टाइम फ्रेम में आपको मैं अभी यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए स्विंग ट्रेडर्स स्विंग ट्रेडर्स के लिए मैं यहाँ पे कहूँगा, क्योंकि यहाँ पे हर किसी तरीके कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होता है, कोई इंट्राडे होता है। स्विंग ट्रेडर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट बात, जैसे ही आपका यहाँ पे ट्रेंड चेंज हो गया, आपका मौका अब आ गया स्विंग में। देखिए ये स्विंग बनी डाउन साइड और आपके लिए कितना बढ़िया मौका स्विंग में आया। ये दो स्विंग आपने देखी, स्विंग का लो देखा आपने, देखिए स्विंग का लो बनने के बाद ये आपका एंट्री पॉइंट, स्टॉप लॉस आपके लिए रेडी है। देखिए कहाँ तक ये स्विंग आपकी गई। फिर से अब जैसे मैंने आपको बताया कि ये सिंपल मूविंग एवरेज जो होती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। अब देखिए ये डेली टाइम फ्रेम है, यहाँ पे इसका सपोर्ट लिया, इस स्विंग को आपने ट्रेड किया, फिर से स्टॉप लॉस ये है कहाँ तक गया, फिर से इस स्विंग को आपने ट्रेड लिया, ये स्टॉप लॉस आपका है कि कहाँ तक गया। इस तरीके से आपको स्विंग्स मिलती रहेंगी आने वाले टाइम पे, लेकिन वो भी अप ट्रेंड के बाद ये स्विंग्स आपके लिए चलती रही और उसके बाद आप देखिए कितनी बड़ी गिरावट है। अब फिलहाल डेली टाइम फ्रेम पे एक फिफ्टी ई एम ए का स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस इसको मिल रहा है, उससे ऊपर two hundred E M A का है, टू हंड्रेड एस एम ए का रेजिस्टेंस है डेली पे। तो ये रीजन काफ़ी स्ट्रॉन्ग होने वाला है। छब्बीस सौ से या अट्ठाईस सौ की रेंज काफ़ी स्ट्रॉन्ग होने वाली है। यहाँ से मुझे लगता है कि एक करेक्शन की हम उम्मीद यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आवरली चार्ट पे हम देखें, देखिए आवरली चार्ट पे आप देखें तो धीरे धीरे पॉजिटिविटी दिखी, मेजर ब्रेकआउट लेवल था यहाँ पे बाईस सौ के आसपास, उसके बाद आपने तेजी देखने को मिली और हमेशा देखिए धीरे धीरे करके अब अब एक राउंडेड टॉप बनता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि एक करेक्शन के रिक्वायरमेंट जो दिख रही थी वो होना जरूरी है। अब चलते हैं, बात करते हैं दूसरे स्टॉक की तरफ, Nippon Life India Asset Management Limited. Nippon अठारह हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, कहाँ H D F C A M C कितना है, देखिए ऑलमोस्ट छप्पन हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। दोनों शेयर बढ़िया है, लेकिन मैं मुझे अगर आपको लार्ज कैप सेगमेंट में जाना है तो मैं जाऊंगा H D F C A M C की तरफ। जीरो डेट की कंपनी है, अभी थोड़ा सा पॉजिटिविटी जरूर आई है। किसके बाद, जब से भाई अनिल अंबानी जी गए हैं उसके बाद एक पॉजिटिविटी हम एक्सपेक्ट कर सकते रहे हैं यहाँ पे। और नेट प्रॉफिट तो देखिए आप धीरे धीरे इसमें आने वाले टाइम पे सुधार आपको देखने को मिलेगा। जरा देखते हैं नजर टेक्निकल एस्पेक्ट से, टेक्निकल नजरिए से देखते हैं निप्पॉन इंडिया एएमसी को, यानी कि एन ए एम। अब ध्यान से देखें, ये आवरली है, आप देख पा रहे हो कि आवरली में H D F C A M C कितनी दूर चला गया। इसको हम और डिटेल में देखेंगे। देखिए यहाँ पे देखिए हाई बनाया, लो बनाया, मेजर हाई पार हो चुका है फिर से। लेकिन आप अगर एक नज़र इसको ध्यान से देखें तो एक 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 स्ट्रॉन्ग एक ब्रेकआउट के रीजन में, जो कि दो सौ अट्ठानवे का ब्रेकआउट का रीजन है, उस पर ट्रेड कर रहा है। अच्छी बात यह है कि रेंज कॉन्ट्रैक्ट हो रही है धीरे धीरे और इस रेंज को ब्रेक होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस रेंज को ब्रेक होने का काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
ताकि आगे के लिए, लेकिन एक करेक्टिव बनता ज़रूर है, एक करेक्टिव, एक बड़ा करेक्टिव की उम्मीद हम यहाँ पे लगा रहे हैं। बट अभी अगर हम देखें यहाँ पे किस तरीके से गिरावट इसमें आई, गिरावट से पहले अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो इसमें लगातार ये मंथली बेसिस पे गिर ही रहा था। दो हज़ार उन्नीस की स्टार्टिंग के बाद अचानक इसमें तेज़ी देखने को मिली और स्टॉक उड़ता उड़ता देखिए कितने ऊपर गया है। इतने ऊपर जाने के बाद एक बड़ी लाल कैंडल मार्च की, अब थोड़ा सा पॉजिटिविटी अप्रैल की कैंडल में देखने को मिल रही है। और वीकली पे देखिए, वीकली पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जहां पे भी टाइट कंसोलिडेशन होती है उसके बाद बड़ा ब्रेकआउट आता है, वीकली का हो चाहे डेली का हो। आप देखिए गिरावट आई, बॉटम बना, बॉटम बनाने के बाद ये बिल्कुल कोई कहेगा इसको यार वीकली पे हमको फ्लैग बनता हुआ नजर आ रहा है। मेंबर्स अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो देखिए जरा ये फ्लैग, ये फ्लैग और उसके बाद कितने ब्रेकआउट पर जो है इसमें आप पैसा कमा सकते थे। ये देखिए अगेन एक फ्लैग और ये जाता जाता देखिए किस तरीके से जबरदस्त रिटर्न्स इसने आपको दिया है। नो डाउट इस पर्टिकुलर टाइम पे चाहे इंट्राडे स्विंग पोजीशंस आप ट्रेड कर रहे हो, आपको खूब पैसा बना के इसने दिया है हर ट्रेडिंग स्टाइल में। अब डेली की बात करते हैं, देखिए डेली में अगर आप देखो यहाँ पे डेली में अगर आप इसको देखोगे तो जैसे मैं आपको स्विंग के बारे में बता रहा था, तो स्विंग ट्रेडर्स जरा ध्यान दें, बिल्कुल एक बार पॉजिटिविटी आ गई उसके बाद आपके काम की। ये देखिए ये जो पर्टिकुलर टाइम फ्रेम था, देखिए कैसे एक टाइट कंसोलिडेशन, उसके बाद जंप, टाइट कंसोलिडेशन, उसके बाद जंप, टाइट कंसोलिडेशन, जंप, और फिर यहाँ पे नीचे आता और ये स्विंग देखिए कितनी बढ़िया स्विंग है। Entry level two thirty seven, stop loss दो सौ दस पॉइंट देखिए कहाँ तक हाई गया है। अब ये गिरावट जरूर आई है, लेकिन अभी के टाइम पे डेली टाइम फ्रेम पे एक पॉजिटिविटी जरूर दिख रही है। But again same as H D F C A M C, इसके लिए भी मेजर हर्डल हमारे पास two hundred S M A daily पे और fifty E M A daily पे एक मेजर हर्डल यहाँ पे साबित हो रहा है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ ये दोनों स्टॉक्स आपको अच्छे लगे होंगे। अगर मेरे से मेरे साथ अगर कोई प्रेफरेंस की बात होती है तो मैं H D F C A M C की तरफ जाऊँगा, क्योंकि बड़ा स्टॉक है, मार्केट लीडर है। लेकिन यहाँ पे निप्पॉन इंडिया की भी हमने बात करी। वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। technical analysis अगर आपको सीखनी है तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.